इसमें 12 फेल लोगों के लिए इतनी सुरक्षा दी जाती है आप सोच सकते हैं कमांडो गीनिये यहां पे सिक्योटी आप कुछ गीन नहीं सकते हैं कितने गणर लोग आगे पिछा लगे रहते हैं तो सुचिया सीरम इंस्टिट्यूट के जो अदारपुना वाला है उनसे गलती हो गया उन्हें हमारी दीदी से सीखना चाहिए हमारी वहन से सीखना चाहिए कि अगर आप बारहमी फेल रहते हैं तो आपको जादे सुरक्षा दिये जाता है जर्म चाहिए कि यहां पते है यहां आहि यह आईसे लोग को इतना सुरक्षा दीये जाना जबकि जनके जान पर कोई खत्रा नहीं को सुरक्षा परिषद में अस्थाई सदस मिल जाता इस रो का लॉंचिंग से स्टेशन कलकत्ता में अस्थाफिद हो जाता साथ भारत की राजधानी वापस कलकत्ता सीफ्ट कर दी जाती अगर ममता बनजी हारती तो बंगाल वालो तुम नों ने हरवा दिया हम मेरी दीदी की लिए इस तरह से हम लोग स्कॉर्ट की वेवस्था रखें और चारों और से बुलेट रूफ गाड़ियों में हमारी दीदी को ले जाए जाए क्योंकि भारत उनके बीना अधूरा है वह बहुत जरूरी वैज्यानिक है है कोई भैज्यानिक में इतना पावर जो बारहमी फेल होने के बावजूदी इतना सम्मान ले सके हमारी दीदी के लिए कमांडो लगने चाहिए यह जेट प्लस सुरक्षा से काम नहीं चलेगी यहाँ पर हमारी दीदी के लिए NSG कमांडो आना चाहिए मारकोपस आने चाहिए गरूर कमांडो आने चाहिए यह कमांडो अगर हमारी दीदी में नहीं लगने तो क्या होगा और इस पेसली हम मांग करते हैं एरफोर्स से कि जहां-जहां हमारी बारहमी फेल दीदी चले वहाँ आगे-आगे इस तरह के हेलिकॉप्टर चलने इस दो को तुरब एक सेटलाइट लाँच करना चाहिए और उस सेटलाइट से इस्पेसल सेटलाइट होना चाहिए उनके लिए ताकि उनकी निगरानी हो सके इतने सम्मानित व्यक्ति जिन्हें इतने नेस्नल एवार्ड मिले गया है उनको केवल जेट प्ला सुरक्षा दी चाहिए बताईए ये जरूरी है सीरम इंस्टिट्ट्ट वाले को अधारपुणा वाले को बहुत ज़रूरी है को सिपाई दे ज meus बहुत हो गया यहां पर आप बताइए कमेंट में बताइए कि क्या हमारी दीदी को इतनी सुरक्षा मिलनी चाहिए कि ने मिलनी चाहिए उनके बीना देश अधूरा हो जाएगा उन्हें सुरक्षा ये मिलनी चाहिए खेर दीदी को ये सारी सुरक्षा दी जाएगी आप अपनी सुरक्षा के लिए वैक्सीन लगाएगी वैक्सीन पूरी तरह से कारगर है I hope आप समझे होंगे मिलनी ने चाहिए